जय हिंद दोस्तों, welcome to Shiv Shanti classes. Shiv Shanti classes में आप सभी बच्चों का स्वागत है। इस वीडियो में हम अध्याय सिक्स के रेखाएँ एवं कोण, Lines and Angles का ये हमारा पार्ट नंबर सेवन है। इसमें हम कंप्लीट करेंगे Exercise 6.1 के Question नंबर फोर को। ठीक, तो चलिए हम शुरू करते हैं। तो दोस्तों हम पहुंच चुके हैं Exercise 6.1 जो कि पेज नंबर 117 पे दिया है, पर हमारा Question नंबर जो फोर है वो हमें दिया हुआ है पेज नंबर 118 पे। तो चलिए समझते हैं कि Question नंबर फोर क्या कह रहा है। तो पढ़िए, आकृति 6.16, आकृति 6.16 ये हमारा फिगर है, में यदि x plus y, x plus y ये दोनों एंगल क्या है बराबर w plus z, w plus z, बिल्कुल। तो सिद्ध कीजिए कि angle A O B, angle A O B, angle A O B क्या है, एक रेखा है, अर्थात स्ट्रेट लाइन है। ये हमें क्या करना है, प्रूफ करना है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो जो बच्चे पुराने वीडियो देखना चाहते हैं या कि जो पुराने वीडियो नहीं देखे हैं वो आप प्लेलिस्ट पे जा कर के पुराने वीडियो देख सकते हैं, Question नंबर थ्री टू वन और पुराने चैप्टर नंबर वन से एक एक Question, एक एक एग्जाम्पल, एक एक थ्योरम, एक एक पॉइंट आप अच्छे से समझ सकते हैं। आप हमारे प्लेलिस्ट पे जा करके सारी वीडियो एकदम लाइन से दी हुई हैं, आप वहां जाके चेक कर सकते हैं। ठीक, तो चलिए हम इस Question पर ध्यान देते हैं। तो ये पहुंच गए हम Question पे। तो आप समझिए, दिया हमारे पास क्या क्या दिया है, दिया क्या क्या है हमारे पास, देखिए x plus y, x plus y ये दोनों एंगल बराबर क्या है, w plus z, w और z ये दोनों एंगल, ये दोनों एंगल क्या है बराबर हमारे पास दिया हुआ है। और प्रूफ क्या करना है हमें, सिद्ध क्या करना है, ए ओ बी, ए ओ और ये बी, ये जो स्ट्रेट लाइन है ये हमें क्या करना है, एक सरल रेखा प्रूफ करना है। ठीक, ये तो दिख रहा है कि सरल रेखा है, पर हमें साबित करना है, सिद्ध करना है, ठीक, प्रूफ करना है। तो सबसे पहले x plus y plus w plus z बराबर क्या है, 360 डिग्री होगा। X y z और w ये तीनों मिलके कितने होंगे, 60 डिग्री, क्योंकि सारे एंगल 360 पे है, एक पूरे कंप्लीट सर्किल पर है। ठीक, तो अथवा अर्थात x plus y plus x plus w, x plus y plus x और w ये तीनों भी क्या हो जाएंगे, क्या कहलाएंगे, 360 डिग्री कहलाएंगे। कैसे, कैसे? क्योंकि हमारे पास W और Z क्या है, W और Z और X और Y ये दोनों क्या हैं, बराबर हैं। तो अब W प्लस Z की जगह X प्लस Y लिख सकते हैं। उसी प्रकार हमने W प्लस Z की जगह X प्लस Y लिख दिया, ठीक। और हमारे पास पहले से X प्लस Y है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, two x plus two y, two x plus two y equal to क्या हो जाएगा, थ्री सिक्सटी हो जाएगा, बिल्कुल हो जाएगा। यहाँ तक आपको कोई प्रॉब्लम? बिल्कुल कोई प्रॉब्लम नहीं। उसके बाद आगे क्या है, two x plus two y equal to three sixty आया हमारे पास, तो हमारे पास टू के यहाँ पे क्या लेंगे, कॉमन ले लेंगे, x plus y equal to three sixty, तो x plus y equal to क्या हो जाएगा, वन एट्टी डिग्री। तो x plus y equal to क्या हो जाएगा, वन एट्टी डिग्री। तो वन एट्टी डिग्री कब होता है, जब एक रैखिक युग्म होता है। तो हमारे पास x प्लस वाई क्या हो जाएगा, वन एट्टी डिग्री आ गया, जो कि एक रैखिक युग्म है। यही चीज़ हमें प्रूव करना है। तो जब कोई संलग्न दो कोण का योग 180 डिग्री होता है तो रेखा सीधी एवं सरल होती है। अर्थात जब कोई दो एंगल का सम 180 डिग्री आता है तो वो दोनों एंगल मिलकर एक रैखिक कोण, रैखिक रे, सर, सरल रेखा अर्थात स्ट्रेट लाइन का फॉर्मेशन करते हैं। अतः A O B, A O B एक सरल रेखा है। ये हमने क्या कर दिया, प्रूव कर दिया। तो यहाँ पे हमारा Question नंबर फोर क्या होता है, कंप्लीट होता है। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में Question नंबर फाइव के साथ। तो नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन प्राप्त करने के लिए आपको क्या करना होगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। जो आपको यहाँ पे नीले रेड कलर का सब्सक्राइब बटन दिया होगा उसे आप क्लिक कर दीजिए। उसके बाद ऑल पर क्लिक कर लीजिए और जो भी हमारे नए वीडियो होंगे उसके नोटिफिकेशन आप प्राप्त करते रहिएगा। और प्लेलिस्ट पे जाकर के आपने यदि सिलेबस के वीडियो नहीं देखा है तो सिलेबस का वीडियो जरूर देख लीजिए, सिलेबस का वीडियो, ताकि आपको पता चल जाए कि इस साल पेपर में आने क्या क्या वाला है, आपको पढ़ना क्या क्या है और क्या क्या नहीं पढ़ना है, कैसे Question आएंगे, कितने नंबर का Question आएगा, उसी हिसाब से हम पूरे मैथ को कंप्लीट करेंगे, ठीक, और प्रैक्टिस करेंगे। तो मैथ के लिए आपको कहीं और भटकने की जरूरत नहीं है, इतना आप ध्यान रखिएगा, ठीक। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों तक, अपने पहचान वालों तक ज़्यादा से ज़्यादा फैला दीजिए और खुद भी चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, ठीक। वीडियो को लाइक करना नहीं भूलिएगा। कोई प्रॉब्लम है आप कमेंट बॉक्स में बता दीजिए, वीडियो कैसी लगी वो भी आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में Question नंबर फाइव के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।
न्यू स्टूडेंट चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, बेल आइकन पर ऑल पर क्लिक कर लीजिए ताकि सभी वीडियो के अपडेट आपको मिलते रहें।